तो आईए बात करते हैं मूलंक दो के बारे में जिन लोगों का पर्थडे मंद के 2, 11, 20 और 29 तारीकों हुआ होता है उनका मूलंक दो होता है सूर और चंदरमा दोनों के गुड़ परसपर विरोधी है परंतो सूर और चंदर के मूलंक एक और दो वाले व्यक्तियों में अच्छा सम्मन रहता है ऐसा इसलिए होता है कि सूर और चंदरमा के तरंगों में एक परकार की परसपरता है तो आईए जानते हैं मूलंक दो के बारे में कुछ खास बाते हैं यदि आपका मूह लंग दो है तो आप बहुत ज़्यादा काइंडली और बहुत ज़्यादा म्रदुभाशी है। आप कलपनाशील, कलाप्रेमी और सवभाओ के हैं और बहुती ज़्यादा रोमैंटिक प्रवरतिक हैं। आप नईनी बातों की खोस तो करते हैं पर उन पर इस्तिर रह पाना आपके लिए थोड़ा मुश्किल है। चंद्रमा के सवभाओ के अनरूप आप भी चंचल मन वाले हैं। किसी एक कारे को अधिक समय तक करना आपके सवभाओ के लिए अनकूल नहीं। आपके मन में हमेशे नईनी कलपनाई उठती हैं, नईने विचार आते हैं पर आप अपने उन विचारों और कलपनाओ पर इस दिन नहीं रह पाते हैं। मौलिक रूप से कलपनाशिल होने के कारण शरीरिक रूप से अधिक शक्ति साली और बहुत ज़्यादा सुदर शरीर वाले नहीं हैं। इसलिए आप शरीरिक श्रम की अपेच्छा दिमाग की कार्यों में अधिक सफल होते हैं। नेचर से बहुत ज़्यादा सुफ्ट होने के बज़े से आप बहुत ज़्यादा दयारू प्रवर्ति के भी हैं। आप में ना कहपाने की शक्ति बिलकुल भी नहीं हैं। इसलिए आपको कई बर हानी भी उठानी पड़ती है। कि जो रिची है वो परिश्क्रत है तता आप स्वंदर प्रेमी हैं। मित्र बनाने में भी आप बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हैं। परन्तो फिर भी अच्छे और सच्छे मित्रों का अभाव आपके लाइफ में हमेसे ही खटकता रहता है। आप में आत्मिस्वास की कुछ कमी है इसलिए थोड़ी थोड़ी देर में आपकी विचारों में परिवृतन आते रहते हैं। पत्नी या पत्नी आपको तो सोशिच्छित ही मिलेगा परन्तो अधरती कलपनाशील होने के कारण कई बार पत्नी में मनमुटाव हो जाना भी संभाव है। ऐसी इस्तिती में आप कुछ भी कर गुजरते हैं। आपको हर समय कोई न कोई साती अवश्य चाहिए जिसके अवहाँ में आपके बहुत सारे काम रुके रहते हैं। चंद्र तत्व के बधानता के कारण आपको सौभाव थोड़ा सा फ्रेंडली है जिसके विज़े से आप लेडीजों में मीन इस्तुरियों में बहुत जल्दी घुर मिल जाते हैं। दूसरे की मन का भेद भी अफशिकर ही जान लेते हैं। यदि आप किसी नदी ये समुद्र की किनारे वाले नगर में रहें तो आपका भाग और भी अधिक चमुठेगा।